दोस्तों, बहुत दिनों से ये बात चर्चा में आई कि नरेंद्र मोदी राम मंदिर की आड़ में वोट मांग रहे हैं, लेकिन आप इसे सच कैसे मान सकते हैं? क्योंकि लोग भी बेवकूफ नहीं हैं, सबको सब समझ आता है कि कौन कितना काबिल है या कहें कितने पानी में है। अब आज हम बात करेंगे मोदी जी के शासनकाल की, पर दोस्तों अभी के लिए तो चुनावों का दौर है और अभी कुछ कहा नहीं जा सकता कि क्या होगा और कौन जीत का लड्डू खाएगा और खिलाएगा। लेकिन अगर हम बात मोदी जी की करें तो आइए जानते हैं कि आने वाली अगर मोदी सरकार ही हुई तो क्या होने वाला है। कम शब्दों में कहें तो आने वाला समय कैसा होगा। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। बने रहिए हमारे साथ वीडियो में और इसी तरह की और रहस्यमयी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल True History को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। प्यारे दोस्तों, भारत के चौदहवें प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के एक प्रमुख नेता नरेंद्र मोदी 2024 के आगामी भारतीय आम चुनावों के लिए कमर कस रहे हैं। उन्होंने 2019 के लोकसभा चुनावों में निर्णायक जनादेश हासिल करने के बाद 30 मई 2019 को अपने दूसरे कार्यकाल के लिए प्रधानमंत्री का पद संभाला। PM Modi के पास कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय, परमाणु ऊर्जा विभाग, अंतरिक्ष विभाग के अलावा अन्य सभी विभागों का प्रभार भी है जो किसी अन्य मंत्री को आवंटित नहीं किए गए हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ऐसी कौन सी भविष्यवाणियां हैं जो कहती हैं जो PM Modi के शासनकाल में भारत का नक्शा बदल देंगी। आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, दुनिया में सबसे ज्यादा समझदार और बुद्धिमान अगर कोई जीव होगा तो वह है इंसान, क्योंकि इंसान में सोचने और समझने की सबसे ज्यादा शक्ति है। लेकिन ज्यादातर लोग इस शक्ति का सही ढंग से इस्तेमाल करने में विफल रहते हैं। लेकिन ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इंसान अपनी सोच समय-समय पर बदलता रहता है और यही इंसान की कमजोरी है। सोच को बदलना चाहिए, लेकिन उचित समय पर। आइए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत को वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित बनाने के लक्ष्य के साथ आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने इसके लिए देश में कई योजनाओं, सरकारी स्तर पर विभिन्न क्षेत्रों में व्यापक सुधार और विकास को गति देने के लिए अर्थव्यवस्था के विभिन्न आयामों को परिलक्षित किया है। इसके लिए बनाई गई कार्य योजनाओं को धरातल पर उतारने और उसमें समय-समय पर बदलाव की जरूरत पड़ेगी। अब दोस्तों, बदलाव तो समय-समय पर होते रहेंगे, लेकिन इसी बीच क्या जिस लक्ष्य के साथ हम सब आगे बढ़ रहे हैं, क्या भविष्य में वैसा ही होगा? जी बिल्कुल नहीं, क्योंकि हम भविष्य को सिर्फ प्रेडिक्ट कर सकते हैं, लेकिन वैसा ही हो जैसा कि हमने सोचा था, ऐसा बहुत ही दुर्लभ देखने को मिलता है। ऐसे में बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो भविष्यवाणियों को सच मानते हैं, क्योंकि कुछ प्रसिद्ध लोगों की भविष्यवाणियां ऐसी भी हैं जो सौ प्रतिशत सच साबित हुई हैं।
2024 में ऐसा क्या होगा जो भारत को हमेशा के लिए बदल कर रख देगा और बदलते भारत के आगे क्या दुनिया टिक पाएगी? अलग अलग देश की सत्ता क्या एक हो जाएगी? प्राकृतिक आपदाओं का अब कैसा रौद्र रूप हमें आगे देखने को मिलेगा? ऐसा क्या-क्या होने वाला है जिसकी संभावना अब भी से जताई जा रही है? इसको लेकर सोशल मीडिया पर देखिए नोस्ट्राडेमस और संत अच्युतानंद दास महाराज के नाम पर किस प्रकार की भविष्यवाणी इस वक्त सबसे ज्यादा वायरल हो रही है। मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले देखिए, नोस्ट्राडेमस की भविष्यवाणियों के हवाले से यह दावा किया जा रहा है कि 2024 में अब तक का सबसे बड़ा भूकंप आ सकता है, कुछ देशों में विद्रोह और गृह युद्ध हो सकता है, एक भीषण बाढ़ से दुनिया में तबाही मच सकती है, यहां तक कि अंतरिक्ष से भी आक्रमण की संभावना है और साल के आखिर तक एक विशाल धूमकेतु पृथ्वी के करीब आएगा। पुतिन पर चौंकाने वाली बात, नए साल में baba vanga की सबसे चौंकाने वाली भविष्यवाणी के अनुसार साल 2024 में रूस के राष्ट्रपति पुतिन की मृत्यु हो सकती है। पुतिन की मृत्यु का कारण हत्या होगा। कथित तौर पर बताया गया है कि उनकी पुतिन को लेकर इस साजिश में रूसी नागरिक ही जिम्मेदार होगा। अब देखिए दोस्तों, 2024 में भारत की तस्वीर कैसी होगी। इसको लेकर नोस्ट्राडेमस की भविष्यवाणी यह कहती है कि भारत में कुछ ऐसी खोज होने वाली है जो इंसानी जीवन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी। हो सकता है कि भविष्य की घटित होने वाली चीजों को पहले इंसान जान ले। 2024 के आखिर में रहस्यमय लोगों का आगमन हो सकता है। कह रहे हैं कि हिमालय में तपस्या करने वाले ऐसे संतों का आगमन होने वाला है जो हजारों वर्षों से जीवित है और इसी साल भारत अंतरिक्ष में अपनी एक सत्ता कायम करने में भी कामयाब होगा। 2024 में दुनिया बहुत ही बड़े युग परिवर्तन से गुजरेगी और इस दौर में भारत से एक मुक्तिदाता आएगा जिसकी बात सभी मानेंगे और शायद वही दुनिया का सम्राट होगा। इसके अलावा देखिए, नोस्ट्राडेमस के हवाले से एक भविष्यवाणी का जिक्र हमेशा मिलता है। आपने भी सुना होगा, जिसमें यह कहा जाता है कि महान सितारा सात दिन तक जलेगा, एक बादल से निकलेंगे दो सूरज, एक बड़ा कुत्ता रोएगा सारी रात। हालांकि देखिए, यह भविष्यवाणी किस देश के संदर्भ में है, इसका पता अब तक कोई भी नहीं लग पाया है। नोस्ट्राडेमस के अलावा baba vanga नाम लेकर इस बात की भविष्यवाणी की जा रही है कि जल्दी चीन दुनिया की महाशक्ति बनेगा। 2024 में धरती में आए बदलाव से मौसम प्रभावित होगा, जिसके कारण तापमान में परिवर्तन होगा और जिसके चलते ठंडी जगह गर्म हो जाएगी और गर्म जगह ठंडी हो जाएगी। ग्लेशियर के ग्लेशियर पिघलने लगेंगे, जिस समुद्र किनारे शहर जो है वह जलमग्न हो जाएंगे। अब देखिए, आज के डेट में एक नाम ऐसा है जिन्हें भारत का नोस्ट्राडेमस भी कहा जाता है। हम बात करें saint achutanand das maharaj जी की, जगत के नाथ प्रभु जगन्नाथ की धरती यानी कि पुरी में जन्मे saint achutanand das maharaj एक ऐसे महात्मा हुए हैं जिन्होंने अपने तप और योग शक्ति के बल भविष्य मलिक पुराण की रचना की। तार के पत्तों पर लिखी गई भविष्यवाणी आज भी पुरी के मतों में सुरक्षित है और इसी किताब के हवाले से भारत के संदर्भ में कई भविष्यवाणी की जाती है। कहा जाता है कि धरती तीन चरणों से गुजरेगी। सबसे पहले काल का अंत होगा, फिर महाविनाश होगा और उसके बाद एक नए युग का आरंभ होगा। कहते हैं कि जैसे शनि मीन राशि में प्रवेश करेंगे, भारत पर संकट के बादल मंडराने लगेंगे, किसान खेती करना छोड़ देगा, जंगली जानवर अचानक से शहर और गांव पर अपना हमला शुरू कर देंगे। आसमान में ऐसा प्रतीत होगा कि दो सूर्य निकले हैं और जगन्नाथ मंदिर की बाईसवीं सीढ़ी तक पानी जब आ जाएगा, उस वक्त भगवान के विग्रह को उनके भक्त छटिया भत्ता ले जाएंगे। एक और प्राकृतिक आपदाएं होगी और दूसरी ओर महायुद्ध होंगे और इंसानी नरसंहार ऐसा होगा कि विश्व की जो जनसंख्या है वह चौरासी करोड़ रह जाएगी। तो 2025 के बाद का समय एक विभीषिका के समान होगा। वही लोग बचेंगे जो सत्य और धर्म के मार्ग पर चलेंगे। ऐसा सब कुछ saint achutanand das maharaj के हवाले से, भविष्यवाणी पुराण के हवाले से ये सब कहा जाता है। इसी के साथ दोस्तों आपको बता दें कि बुल्गारिया के रहने वाले baba vanga अपनी सत्य भविष्यवाणियों के लिए दुनिया भर में प्रसिद्ध हैं। बारह साल की उम्र में ही baba vanga की दोनों आंखों की रोशनी चली गई थी। आज तक baba vanga की कई भविष्यवाणी सही साबित हुई हैं। baba vanga ने साल 2024 के लिए पांच डरावनी भविष्यवाणी की थीं। इनमें एक विश्व के सबसे बड़े नेता की भविष्यवाणी भी शामिल है। इस भविष्यवाणी के सार्वजनिक होने से पूरी दुनिया में खलबली मच गई है। जानकारों में baba vanga की भविष्यवाणी को लेकर चर्चा जोर शोर से है। कई जानकारों का मानना है कि अगर baba vanga की भविष्यवाणी सच साबित होती है तो इसका असर पूरे विश्व पर पड़ेगा। इससे विश्व की आर्थिक, सामाजिक, व्यापारिक और राजनीतिक समीकरण बिगड़ सकता है। विशेषज्ञों ने अपने अपने हिसाब से भविष्य वक्ताओं की भविष्यवाणी की व्याख्या की। अब इनमें कितनी सच्चाई मिलती है कोई नहीं जानता, लेकिन देखिए इनकी सच होने की संभावना से भी हम इनकार नहीं कर सकते। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही और हमें जरूर बताइए कि मोदी जी के शासन काल में क्या आप भी खुश हैं। इसी के साथ वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।